सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज हम बात करने जा रहे हैं NCERT class twelfth maths exercise 9.4। देखिए, Differential Equation क्या होता है ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं, वीडियो हमने अपलोड कर रखा है, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, उसको देख लीजिएगा और पढ़ भी लिया होगा आपने। देखिए, अब Differential Equation सॉल्व कैसे किया जाता है, तो पहले बात तो आपके सिलेबस में है Differential Equation of first order and first degree. पहले इसका मतलब समझिएगा। ऑर्डर क्या होता है, जितनी बार आप इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं वो होता है ऑर्डर। एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे ऑर्डर वन, दो बार करेंगे ऑर्डर टू, तीन बार करेंगे तो ऑर्डर थ्री। यानी यहाँ पर ऑर्डर वन का ही लेना है पहली बात। और डिग्री क्या होती है इसकी होल पावर, वो भी वन होनी चाहिए। यानी केवल d y by d x की हम बात करेंगे, ना तो d two y by d x square की बात करेंगे, ना d cube y upon d x करेंगे, ना तो इस, उसके पर पावर टू थ्री लगाएंगे। ठीक है, अब इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा, सॉल्व करने का मतलब क्या होता है पहले समझिएगा। जैसे आपने कोई फंक्शन लिया y बराबर के एक्स, ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है, और हम आपसे कहें कि भाई आप इसका Differential Equation फॉर्म करिए, तो आपको इसके पहले क्लास में बताया गया है कि आप जितने कांस्टेंट है ना उतनी बार इसको डिफ्रेंशिएट करिए और उस कांस्टेंट को गायब कर दीजिए। तो अब चूंकि एक कांस्टेंट है तो एक बार इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पर k आएगा। अब आप कहेंगे दो बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए तो k जीरो हो जाएगा, नहीं करेंगे, एक ही बार डिफ्रेंशिएट करेंगे और इस k की वैल्यू उठा के यहाँ रख दो, तो y is equal to x into d y by d x, यानी x d y by d x is equal to y। ये Differential Equation है जिस जो इससे मिला है। अब हमको क्वेश्चन को उल्टा लिखना है, हम आपको Differential Equation दे देंगे और हम कहेंगे इसका Solution क्या होगा, यानी आपको इसको सॉल्व करके यहाँ पहुंचना है। तो जैसे इसको डिफ्रेंशिएट करके यहाँ पहुंचे थे वैसे इसको इंटीग्रेट करके वहां पहुंचेंगे। ठीक है, ये इसका मेथड होता है कि कोई Differential Equation होगी उसको इंटीग्रेट करेंगे और वहां पहुंच जाएंगे। लेकिन अब सिंपल Integration कर लोगे ना, ऐसे ही इंटीग्रेट कर दोगे तो उसके कुछ रूल्स हैं, कुछ पहचानने के तरीके हैं। अब चूंकि आपके, आप इंटर में हैं तो थोड़ा हल्के फुल्के तरीके हैं, दो तीन तरीके हैं, बड़े क्लासेस में ज़्यादा तरीके होंगे। तो हम पहला तरीका समझाने जा रहे हैं Variable separable। Variable separable क्या होता है? देखो, नाम से लग रहा है कि Variable को सेपरेट करना है। मतलब अगर मान लेते हैं कि d y by d x जो है एक्स वाई का फंक्शन है, उसमें x भी हो सकता है, y भी हो सकता है, केवल x हो सकता है, केवल y हो सकता है, ठीक है। तो हम करेंगे क्या इसमें, अगर हो सके तो x के फंक्शन को dx के साथ ट्रांसफर कर देंगे और y के फंक्शन को dy के साथ ट्रांसफर कर देंगे और दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे। तो इधर से y का फंक्शन मिल जाएगा, इधर x का मिल जाएगा और आंसर आ जाएगा, ठीक है। यही एक तरीका है, Integration आपको आना चाहिए। अब इसमें एक दिक्कत है कांस्टेंट की। कांस्टेंट आप चाहो तो इधर प्लस करो, आप चाहो तो उधर प्लस करो। तो चूंकि हमको फंक्शन यानी y की वैल्यू निकालनी होती है तो कांस्टेंट x, x की तरफ प्लस करेंगे, पहली बात। दूसरी और दिक्कत देखिए, कांस्टेंट प्लस सी करते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं, कर दीजिए। मान लिया इधर लॉग y आ रहा है, इधर लॉग x आ रहा है, तो कांस्टेंट को बाई सिमेट्री प्लस करने की कोशिश करते हैं, लॉग c प्लस करेंगे, ठीक है। नहीं करोगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आंसर मैच नहीं करेगा, नहीं करेगा कोई दिक्कत नहीं है। कांस्टेंट के लिए आप फ्री हैं, आप जो चाहो वो प्लस करो, लेकिन सिमेट्री रखने की कोशिश करिए। अगर इधर tan इनवर्स y है, इधर tan इनवर्स x है, तो कांस्टेंट भी tan इनवर्स c कर दीजिए, तो आंसर ज़्यादा मैच होने के चांसेस है, ठीक है। तो ये तो थोड़ा सा फंडा है, ज़्यादा लंबा फंडा नहीं है। अब मैं एक्सरसाइज 9.4 डिस्कस करने जा रहा हूँ। Come to the first question. जब ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे तो आपको वहाँ लिख के तो आएगा नहीं कि भाई किस मेथड से लगाना है, तो आपको टेस्टिंग करनी पड़ेगी। पहला क्वेश्चन आपका ये है, dy by d x is equal to d y by d x is equal to one minus cos x upon one plus cos x, one minus cos x upon one plus cos x. देखो इसको डिफ्रेंशिएट या इंटीग्रेट तो बाद में करेंगे, सबसे पहले आप जानते हैं कि वन का सबसे बड़ा दुश्मन कॉज होता है। कॉज दूसरा काम बाद में करेगा, पहले वन को पटक के मारेगा। तो आपने कॉज टू एक्स के दो तीन फार्मूले पढ़े हैं। क्या पढ़े हैं आपने? आपने पढ़ा है cos two x is equal to one minus two sine square x, और एक पढ़ा है one minus sorry two cos square x minus one. ये दो फॉर्मूले पढ़े, ठीक है। अब अगर यहाँ x है तो यहाँ एंगल हाफ हो जाएगा। इन दो में से वो फॉर्मूला यहाँ फिट करिए जो इस वन की दुश्मनी को निभा सके, वन को कैंसिल कर सके। कैसे? देखिए ये फेयर वर्क है, मतलब पहला काम आप समझ लीजिए, क्वेश्चन चाहे जो सॉल्व कर रहे हो, अगर कॉस के साथ वन आएगा तो कॉस पहले वन को निपटाएगा, बाद में काम करेगा। क्या करेंगे, वन माइनस, यहाँ क्या लिखेंगे, one minus two sine square x by two upon one plus two cos square x by two minus one, ठीक है। अब ब्रैकेट को खोला जाए तो आएगा one minus one plus two sine square x by two upon, ये तो वन कट गया पहले ही, two cos square x by two, one से वन कट गया, टू से टू कट गया, ये आ गया tan square x by two. इधर क्या आया, d y by d x. चूंकि केवल एक्स का फंक्शन है तो चेक करने की कोशिश करो क्या इस डी एक्स को टेन के साथ शिफ्ट किया जा सकता है। यस, हमने क्या कहा था कि x के फंक्शन को dx के साथ कर दो और y के फंक्शन को dy के साथ कर दो। तो यहाँ तो y का फंक्शन है नहीं, तो dy हो गया अकेला और ये हो गया आपका tan square x by two d x. अब क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड कर दीजिए। अब Integration आपका क्लियर होना चाहिए, अगर वो पहले से क्लियर हो गया है, मतलब साफ हो गया है, तो फिर दोबारा उसको रिस्टोर कर दीजिए। dy का इंटीग्रल y, अब देखिए tan square x by two का इंटीग्रल नहीं होता, तो आपको सर्च करना पड़ेगा क्या टेन का कोई रिश्तेदार है जो इंटीग्रेबल होता है। जी हाँ, हमारे पास एक फॉर्मूला है one plus tan square x बराबर सेक स्क्वायर एक्स, और वन को उधर ले जाओ तो टेन स्क्वायर एक्स को लिखा जा सकता है sec square x minus one, तो ये हो जाएगा आपका sec square x by two minus one d x. अभी हम कांस्टेंट नहीं प्लस कर रहे हैं, जब Integration हो जाएगा तब कांस्टेंट प्लस करेंगे। देखिए ये वाई हो गया, जब sec square x by two का इंटीग्रल करेंगे तो आपने पढ़ा है कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल टेन एक्स होता है, लेकिन अगर एक्स की जगह ए एक्स प्लस बी लिखा है तो आप एक्स मान सकते हो, वन अपान ए बाहर हो जाएगा, तो वन अपान ए बोले तो वन अपान टू बाहर हो जाएगा, यह आएगा टेन एक्स बाई टू और माइनस वन का एक्स और यहाँ कांस्टेंट सी प्लस कर दो। जब कहीं सिमेट्री होती है कि ये लॉग वाई है ये लॉग एक्स है, तब लॉग सी प्लस करेंगे। तो यानी वाई बराबर क्या आ गया, टू ऊपर जाएगा तो two tan x by two minus x plus c. तो this is the solution of first question. समझ में आ गया होगा, टफ नहीं है, Integration क्लियर होना चाहिए। अब इसको हम डिटेल में नहीं जाएंगे कि एक्स बाई टू को टी मानोगे, ये आपको आता होगा, ठीक है। अब सेकेंड क्वेश्चन क्या है, d y by d x is equal to under root four minus y square. जैसा कि हमने बताया कि जब बोर्ड एग्जाम होगा या आपका एग्जाम होगा तो वहाँ टेस्टिंग करनी पड़ेगी कि आखिर ये फंक्शन है किस तरीके का, क्या y का फंक्शन dy के साथ और x का फंक्शन dx के साथ जा सकता है, तब ये करेंगे, ठीक है। अभी जा सकता है, y वाला इधर ले आओ तो dy का नीचे ले आओ इसके फोर माइनस वाई स्क्वायर और इसको कर दो dx अकेला और इसको कर दो Integration. अब ये फोर आपको दिख रहा है टू स्क्वायर लिखा हुआ है, तो one upon a square minus x square integral क्या होता है, sine inverse x upon a. तो ये हम जानते हैं ये हो जाएगा क्या, Sine inverse y upon two और वन का एक्स प्लस सी। वैसे तो यही आंसर छोड़ सकते हैं आप, और चाहो तो यहाँ से y की वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो y के लिए क्या करेंगे, जब यहाँ से y निकालोगे तो साइन इनवर्स उधर जाएगा तो बन जाएगा साइन x प्लस सी, तो y बराबर two sine x plus c. ये आंसर छोड़ सकते हो आप, आंसर यहाँ भी छोड़ सकते हो, ठीक है। तो ये आपका सेकेंड क्वेश्चन हो गया, Integration आना चाहिए आपको, ठीक है। देखिए अब सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, सेकेंड फिर सेवेंथ, ये क्या लफड़ा है एक्चुअली मैं I am sorry, class को पढ़ाते वक्त हमने वीडियो बनाया था तो कुछ क्वेश्चन बाद में अपलोडेड है, इसी वीडियो में आपको लास्ट में थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो जो छूट गए ना बीच में, जो बच्चों को नहीं बताया हमने या उन्होंने अपने आप कर लिया है, वो हमने यहाँ पर अपलोड किया है, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं कि क्या Variable separable होगा। अब चूंकि यहाँ पर आप कहेंगे भाई एक्सरसाइज ही चल रही Variable separable की तो होगा ही, वो एक अलग बात है। तो जरा देखते हैं, तो y log y, अच्छा ऐसा करते हैं, y का फंक्शन इधर लिखना है तो आप dy को इधर लिखा दो या ले जाओ, अच्छा कोई दिक्कत नहीं। y log y dx is equal to x dy। अब देखो ये y के फंक्शन है, ये x का फंक्शन है, ये dx है, तो x को इधर ले आओ और y को उधर ले जाओ, तो लिखो लेकिन पहले इसको, तो dy के नीचे क्या आ जाएगा y log y, और dx के नीचे क्या आ जाएगा x, और इसको इंटीग्रेट कर दो, ठीक। सिंपल Integration है, आप जानते हैं कैसे Integration होगा इसका। आप log y को t मानोगे तो one upon y d y यहाँ प्रेजेंट है, let log y is equal to t, t मानने के बाद आप जानते हैं इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है, तो log y का one by y d y is equal to d t, तो जहां पर dy लिखा हुआ है वहां क्या लिखेंगे y dt, रखो यहां उठा करके, सो ये क्या हो जाएगा इंटीग्रल y dy को क्या लिखेंगे आप y dt, और नीचे y लिखा है इंटू इसको आपने t माना है और इसका इंटीग्रल log x लिखा है। अब जरा सुनिए ध्यान से, चूंकि इधर भी log आना है इसलिए हम y सिमेट्री यहाँ पर प्लस log c कर रहे हैं। अब आप कहेंगे नहीं log c करें, हमारी मर्जी, मत करो, तभी आंसर आएगा। अब देखिए y y कट गया, वन अपान टी का इंटीग्रल क्या होगा log t, x को इधर ले आओ माइनस log x, c बेचारा है उसको अकेला कर दो, माइनस लगा है तो log का रूल आप जानते हैं log m minus log n होता है log m अपान n, तो ये आ जाएगा log t upon x is equal to log c, log हट जाएगा तो t upon x is equal to c, t बराबर सी एक्स। अब t का मान रख दो, t आपने क्या माना log y, तो ये हो जाएगा log y is equal to c x. एक तो ये आंसर आप लिख सकते हो, और चाहो तो यही आंसर लिख दो, ठीक है। और चाहो तो आप लॉग हटा सकते हो, तो y बराबर e to power c x। आप जानते हैं लॉग को हटाने का रूल क्या होता है, तो दिस इज योर आंसर, ठीक है। वैसे 99% में y निकालना होता है, क्योंकि y ही वो फंक्शन है जिसको डिफ्रेंशिएट करके ये Differential Equation आई है, ठीक है। तो this is question number seventh. Question eighth क्या कह रहा है, x power five d y by d x is equal to minus y power five. जैसा कि आप जानते हैं y के फंक्शन को ले आओ इधर, तो ये हो जाएगा आपका डी वाई के नीचे आ जाएगा y पावर फाइव बराबर माइनस डी एक्स के नीचे आएगा एक्स पावर फाइव। अब देखिए वैसे तो हम प्लस सी वहाँ कर देंगे बाद में इंटीग्रेट करने के बाद में, लेकिन हम चाहते हैं, चलिए करिए इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड, अभी प्लस सी नहीं कर रहे हैं। ये क्या लिखा है, y power minus five d y is equal to minus x power minus five d x. तो एक्स पावर एन का इंटीग्रल क्या होता है, x power n plus one upon n plus one. तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, y power minus five plus one upon minus five plus one. इधर क्या आएगा, minus x power minus five plus one upon minus five plus one. अब चूंकि कोई सिमेट्री तो है नहीं तो प्लस सी कर दो। चूंकि एक्स वाई रिश्तेदार हैं, इनको इधर ले आओ। ये लिखा क्या है, ये है x power minus four upon minus four, ये y sorry is equal to minus x power minus five upon minus minus four upon minus four is plus c. थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, इसको इधर लेके आओ तो ये हो जाएगा minus y to power minus four upon four, ये इधर आएगा minus x power minus four upon four is equal to c. Actually में ये प्लस हो जाएगा और बाद में इधर शिफ्ट होके आएगा फिर माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर फोर एलसीएम ले लो, माइनस वन बाई फोर बाहर लिख दो, तो आएगा आपका x power minus four plus y power minus four is equal to c. Minus four को उधर ले जाओ और इसको लिख दो one upon x power four plus one upon y power four is equal to minus four c. इसको आप कोई नया कांस्टेंट ले दे सकते हो, तो आपका आंसर आएगा one upon x power four plus one upon y power four is equal to c dash. तो ये आंसर आप यहाँ पर लिखना चाहो तो लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपका Solution हो जाएगा। जैसे इसका थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या है, d y by d x plus y is equal to one, y is equal to one, और बाद में इन्होंने कंडीशन दी है y is not equal to one. क्यों दी है वो उसका रीजन भी हम बता रहे हैं बाद में। देखिए सबसे पहली जो टेस्टिंग आपकी होगी वो यहीं से स्टार्ट होगी कि Variable are separable है कि नहीं है, मतलब y के फंक्शन dy के साथ और x के फंक्शन dx के साथ जाएंगे कि नहीं जाएंगे। तो पहले तो आपको y को उधर ले जाना पड़ेगा, तो क्या आएगा dy by d x is equal to one minus y. अब देखो ये पूरा पूरा इधर आएगा ना अपान में, तो इसको अपान में ले आओ, तो डी वाई के साथ क्या आ जाएगा, वन माइनस वाई, उधर क्या बचेगा, कुछ भी नहीं, कुछ बचेगा, वन नहीं बचेगा, वन डी एक्स, और दोनों तरफ क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। इसका Integration आना चाहिए, अगर इंटीग्रल नहीं आए तो गड़बड़ है। इसका इंटीग्रल क्या होगा, minus log one minus y, minus log one minus y is equal to, इधर का इंटीग्रल क्या होगा, वन का एक्स और प्लस सी। अब देखिए वैसे तो यही आंसर है, लेकिन हमें एक्चुअली वैल्यू किसकी निकालनी होती है, हमको y की वैल्यू निकालनी होती है। क्यों? क्योंकि Differential Equation का मतलब ये होता है अगर y is the function of x है तो आपने एक बार उसको डिफ्रेंशिएट किया होगा तो ये इक्वेशन बनी होगी। भाई कोई इक्वेशन आपकी रही होगी जिसमें एक कांस्टेंट रहा होगा, उससे आपने Differential Equation फॉर्म की होगी, तो आपने एक बार उसको डिफ्रेंशिएट किया होगा। तो हम यही जानना चाहते हैं कि वो कौन सी इक्वेशन थी जिसको डिफ्रेंशिएट करके आपकी ये इक्वेशन आई है, उसे सॉल्व करिए, नहीं वाई निकालिए। तो पहले तो माइनस को हटाओ, तो माइनस कैसे हटेगा, तो आएगा log one minus y is equal to minus x minus c. अब आप कहेंगे साहब यहाँ लॉग लिख दीजिए, एक जैसा था नहीं इसलिए नहीं लिखा आपने। लॉग को कैसे हटा सकते हैं आप, ई की पावर में, यहाँ बेस ई होता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, one minus y is equal to e to power minus x minus c, यानी one minus y is equal to e to power minus x into e to power minus c लिख सकते हैं ना। कांस्टेंट को अपना अलग आईना दिखाओ, ये नया कांस्टेंट है ना, इसको सी डैश लिख दें, तो one minus y is equal to c dash into e to power minus x, या तो यहीं पे छोड़ दो या इसको कर दो one minus c dash e to power minus x is equal to y, ये भी आंसर लिख सकते हो। चाहो तो एलसीएम ले लो यहाँ पर, ठीक है, आप एलसीएम ले, ले सकते हैं। नीचे ले आओ तो क्या आ जाएगा, e to power x minus c dash is equal to e to power x into y, ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है। आप कुछ भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है। आप चाहो तो इसको इधर ले आओ, e to power x common ले लो, y minus one is equal to c dash, ये भी ले सकते हो आप। अब जिस फॉर्मेट पे आंसर आ रहा हो। <clears throat> देखिए क्वेश्चन फोर्थ क्या है, sec square x tan y d x plus sec square y tan x d y बराबर जीरो। देखो पहली बात, मेथड जब आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में देखेंगे तो आपको मालूम तो होगा नहीं कि 9.4 एक्सरसाइज का है। सबसे पहले चेक करेंगे क्या इसको Variable separable में किया जा सकता है। तो हम पहले तो इसको उधर शिफ्ट किए दे रहे हैं, ठीक है, तो इधर हो जाएगा y को इधर लिखा रहने दो, sec square y tan x d y is equal to minus sec square x tan y d x. अब हम <clears throat> देखते हैं क्या y के फंक्शन डी वाई के साथ जा सकते हैं। तो देखो ये y का फंक्शन ऑलरेडी है, tan y को उधर शिफ्ट कर दें और tan x को उधर शिफ्ट कर दें, तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा sec square y upon Tan y d y is equal to minus, ये इंटीग्रल करना है ना, sec square x upon tan x d x, separate हो गया ना। Now integrating both the side. Integral का तरीका इसका मालूम होगा आपको, क्या है तरीका। टेन वाई को टी मानिए, इसका डिफ्रेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है, और टेन एक्स को कुछ और मान लीजिए, ये एज्यूम करेंगे। तो हमने क्या किया, let tan y is equal to t and tan x is equal to u. ये क्या हो जाएगा, sec square y d y is equal to d t, और ये क्या हो जाएगा, sec square x d x बराबर डी यू. रख दें उठा करके यहाँ पर। सो ये क्या बन जाएगा, ये बन गया आपका, ऊपर हो गया डी टी अपान टी बराबर माइनस, ये हो गया d u upon u. Integrate दिख रहा होगा, ये इंटीग्रल किसका होगा, इसको रब करते हैं। इसका इंटीग्रल लॉग टी हो जाएगा, इसका इंटीग्रल आएगा log t is equal to, इसका क्या आएगा, माइनस लॉग यू। जब हम सबको लॉग में ले रहे हैं तो कांस्टेंट के साथ आप ये करिए कि उसको भी लॉग में लीजिए, नहीं लो तो मत लो, तभी आंसर आएगा प्लस लॉग सी। अब क्या करेंगे, टी और यू की वैल्यू रख दो, इसको उधर शिफ्ट कर दो, तो इसको इधर ले आओ, तो आएगा लॉग टी बोले तो tan y plus log u बोले तो tan x is equal to log c. अब आप कहेंगे लॉग सी को इधर ले आओ, अरे कांस्टेंट है दूसरी बिरादरी का, इसको हटाओ वहाँ पर, उससे बात न करो। आप टेन लॉग की प्रॉपर्टी आप जानते हैं, log m plus log n को क्या लिख सकते हैं, log tan x into tan y बराबर लॉग सी। लॉग हटाने का प्रॉपर्टी क्या होती है, ऐसे हटा देंगे, taking anti log both the side, दोनों तरफ एंटी लॉग लेते हैं, ये नियम होता है। तो ये बन जाएगा आपका tan x into tan y बराबर सी। तो दिस इज योर आंसर। अब वाई की वैल्यू निकालना चाहो निकाल लो, देखिए वाई की वैल्यू निकाली उन्होंने नहीं निकाली, कैसे लिखा है, वैसे यही आंसर होगा। ये पेन बुक पे रखा करिए, बाबा बुक पे रखिए, उस उधर ना रखिए रखिए। इसका आंसर इसी फॉर्म में करिए, वाई ने निकालिए, ठीक है। अब देखो यहाँ कुछ कंडीशंस लिखी जाती हैं कि कोई ऐसी वैल्यू ना आए कि ये इनफाइनाइट हो जाए, अनडिफाइंड, अनडिफाइंड ना कहिए, इनफाइनाइट हो जाए। तो क्या ना आए, देखो अगर आपने टेन वाई निकाला तो टेन एक्स अपान में आ जाएगा ना, अगर टेन वाई निकाला तो टेन एक्स अपान में आ जाएगा। अगर टेन एक्स अपान में आ जाएगा तो आप जानते हैं टेन नाइनटी क्या वैल्यू होती है, इनफाइनाइट, ठीक है। मतलब यहाँ पर या यहाँ देख लीजिएगा, अगर एक्स की वैल्यू पाई बाई टू लिख दें तो टेन नाइन्टी क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। तो ये वैल्यू इनफाइनाइट हो जाएगी ना पूरी, तो ये दिक्कत हो जाएगी ना। तो आप कोई ऐसी वैल्यू ना लिखिए कि यहाँ कहीं इन्फिनिटी आ जाए। तो ये कह रहे हैं कि एक्स और वाई जो है क्या नहीं होने चाहिए, इज़ नॉट इक्वल टू क्या नहीं होनी चाहिए, पाई बाई टू नहीं होनी चाहिए, थ्री बाई बाई टू नहीं होनी चाहिए, मतलब odd multiple of pi by two नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप ऐसा एग्जाम में नहीं लिखते हैं तो क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कभी मान लिया ये आंसर आ गया और इस आंसर ये आपको मान लिया ये क्वेश्चन दे दिया आपको किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, ठीक है, और उन्होंने ये आंसर तीन पार्ट में दे दिए, तीन पार्ट में सही सेम आंसर दिया, केवल ये कंडीशन हटा लगा दी कि क्या नहीं होना चाहिए, किसी में लिखा है ये होना चाहिए, किसी में लिखा है नहीं होना चाहिए, तब आपको दिक्कत क्रिएट करेगा, ठीक है, नोट करिए। अब इस क्वेश्चन में पहले तो हम dx और dy को इधर उधर करते हैं, फिर देखते हैं क्या होगा, हमको नहीं मालूम आएगा नहीं आएगा। अब आप कहेंगे तो Variable are separable का चैप्टर है तो होगा तो वैसे ही है, तो वो एक अलग की बात है। इसको लिखेंगे e to power x plus e to power minus x d y is equal to e to power x minus e to power minus x d x. अब चूंकि ये एक्स का फंक्शन है तो ये डी एक्स के साथ जाएगा, तो यहाँ डी वाई हो गया अकेला, और ये हो जाएगा e to power x minus e to power minus x upon e to power x plus e to power minus x d x, और दोनों तरफ आप इंटीग्रेट कर देंगे। अब देखो इसका इंटीग्रल दिख रहा है आपको, अगर मैं नीचे वाली चीज़ को टी मानूं तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, let e to power x plus e to power minus x को क्या मान लेंगे, टी, इसका differentiation e to power x minus e to power minus x d x बराबर डी टी। अब आप कहेंगे ये अगर ना मालूम हो तो, तो Differential Equation बंद कर लीजिएगा, पहुंच जाइएगा डिफ्रेंशिएशन में। वो ना मालूम हो तो, तो किताब बंद करके इलेवन पहुंच जाइएगा। वो ना मालूम हो तो, तो मैथमेटिक्स छोड़ के जाओ अपने घर, काम खत्म। तो ये हो जाएगा y, ऊपर क्या हो जाएगा डी टी और नीचे क्या हो जाएगा टी। तो इसका इंटीग्रेट कर दो, y is equal to log t plus c, t का मान रख दो उठा करके, तो y is equal to log e to power x plus e to power minus x plus c। ये फॉर्मेट यहीं पे ब्रेक कर सकते हो, कुछ कैलकुलेशन तो हमको लगता और होगा नहीं, तो ये आंसर लिखो। भाई अगर अपान में लिख भी दें हम एलसीएम लेके तभी ई को हम हटा नहीं सकते, इसलिए इसको हम नहीं छेड़ेंगे। This is your answer. ये क्वेश्चन <clears throat> सिक्स देखिए, d y by d x equal to one plus x square one plus y square. पहला क्या पहचान है कि क्या y के फंक्शन डी वाई के साथ जाएंगे, जाएंगे। डी वाई के साथ क्या जाएगा, वन प्लस वाई स्क्वायर, और डी एक्स के साथ क्या रहेगा, वन अपान ना लिख देना, कहने वो सिमेट्री होगी अपान में लिख देते हैं एक जैसा, वो एक जैसा होगा तब लिखोगे ना। इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड, इसका इंटीग्रल क्या होता है, टैन इनवर्स वाई, इसका क्या होगा, एक वन का एक्स, एक्स का x cube by three plus c. एक तो आंसर यही छोड़ सकते हो आप। तो टेन भेजने का मतलब क्या है, काहे के लिए सी बेचारा बेचारा फंस जाएगा। तो चाहो तो कोई मतलब नहीं है ना, सी को फंसाने का मतलब नहीं है। दिस इज योर आंसर, ठीक है, नोट करिए। तो सातवें में देखो ध्यान से अगर देखो तो वाई लॉग वाई पूरा जाएगा डी वाई, डी वाई के साथ में और डी एक्स के साथ में, देखिए अपने आप। देखिए नवा क्वेश्चन देखते हैं, ये केवल एक्स का फंक्शन है ना, तो यानी d y is equal to क्या हो जाएगा, पहले डी एक्स लिखेंगे, लिखने को तो लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, इंटीग्रेट कर देंगे। तो इधर तो इंटीग्रल वाई हो गया, इधर का इंटीग्रल क्या करेंगे, साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल मालूम है आपको, हैं, इसमें प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। दूसरा फंक्शन क्या होगा, जब कोई ऐसा सिंगल, वैसे तो आईलेट होता है और आईलेट लगेगा भी यहाँ पर भी, तो आईलेट का हम हिसाब के हिसाब से ये इन्वर्स लिखा हुआ है, है ना, और यहाँ वन मानेंगे एल्जेब्रिक, जो पहले होता है उसको फर्स्ट मानते हैं। और वैसे भी चूंकि साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल नहीं होता है तो इंटू वन मानने का मकसद मेरा क्या है कि साइन इनवर्स एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन यानी sine inverse x into integral of second function minus d by d x of first function into integral of second function, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल Integration. हम चाहें तो कांस्टेंट यहीं प्लस कर दें और चाहें तो एट लास्ट प्लस करें, कोई मतलब नहीं है। तो ऐसा करते हैं पूरा इंटीग्रेट कर दो तब प्लस कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो y is equal to sine inverse x, one का इंटीग्रल क्या होगा, x होगा, माइनस यहाँ पे आते हैं इसका differentiation one upon root one minus x square, one का इंटीग्रल एक्स डी एक्स। अब यहाँ पर क्या करेंगे आप, इसको कैसे इंटीग्रेट किया जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर को वी मान लेते हैं, काय को वी स्क्वायर मान लो, मान सकते हो वी स्क्वायर। तो हमने वन माइनस एक्स स्क्वायर को क्या मान लिया, टी, तो क्या आएगा minus two x d x is equal to d t, और ऊपर एक्स डी एक्स है तो एक्स डी एक्स क्या आएगा, माइनस का डी टी बाई टू, रख दो उठा करके। तो यहाँ क्या आ गया, y is equal to x sine inverse x minus integrate, देखो ऊपर एक्स डी एक्स है तो क्या हो गया डी टी बाई टू, और नीचे क्या है अंडर रूट टी, इसको ऊपर ले जाओ तो आ गया आपका y is equal to x sine inverse x minus ये क्या आएगा टी की power minus half d t और बाई टू बाहर कर दो, ठीक है। ऊपर नोट कर लिया ना इसको, कैलकुलेशन गड़बड़ ना करे, ध्यान दीजिएगा इसको। तो इधर आएगा y is equal to x माइनस आएगा, वाह थैंक यू, माइनस ये हो गया प्लस। अच्छा कुछ लोग नहीं देख रहे हैं, बोले अच्छा है गलत हो जाए, वो चिल्ला रहा था इसका कैलकुलेशन गलत हो जाए। प्लस वन बाई टू, इसका इंटीग्रल क्या होगा, टी की power minus half plus one upon, अब पूरा इंटीग्रेट हो गया ना, तो इसमें क्या करें, प्लस सी हम प्लस कर देते हैं कि लॉग सी प्लस कर दें, भाई कोई सिमेट्री तो है नहीं, तो आप कांस्टेंट अकेला प्लस करिए, तो ये क्या हो जाएगा, ये हाफ आएगा ना, तो ये हाफ ये हाफ साफ, तो y बराबर क्या हो जाएगा, x sine inverse x plus ये टी पावर हाफ आएगा ना, अंडर रूट टी, टी आपने क्या माना है, one minus x square plus c, तो दिस इज योर आंसर.
टी स्क्वायर मानते तो
तो भैया टी स्क्वायर मानते ना तो टी की वैल्यू रखते फिर अंडर रूट आता,
नहीं ऊपर टी डी टी आता।
अल्टीमेटली आंसर आता ना, तो आंसर में तो अच्छा ये आधा हो जाता, चलो कोई बात नहीं, टी स्क्वायर मान लो। <clears throat> देखिए टेंथ क्या बोला है, e to power x tan y d x plus one minus e to power x sec square y d y बराबर जीरो। जैसे क्वेश्चन ये आया वैसे दिमाग पे हम जोड़ देना शुरू, अरे दादा ऐसा नहीं है। सबसे पहला काम आप इधर डी वाई को रोकें या डी एक्स को रोकें, इधर डी वाई को रोकें, तो आएगा one minus e to power x into sec square y d y is equal to minus e to power x into tan y d x. पहले ही पहचान Variable are separable की है कि क्या इन वेरिएबल्स को सेपरेट किया जा सकता है। देखिए तो टेन वाई इधर आ जाएगा तो आएगा sec square y upon tan y d y is equal to minus e to power x upon one minus e to power x. अब क्या कहें, दोनों तरफ हम इंटीग्रेट कर देते हैं। अब थोड़ी बात तो डायरेक्ट कर सकते हैं हम। टेन वाई को क्या मानेंगे, टी, तो टेन वाई का differentiation sec square y d y d t, तो वन अपान टी हो जाएगा ना, तो वन अपान टी का इंटीग्रल लॉग टी, टी बोले तो log tan y is equal to, इधर देखिए इस पूरे को टी मानना पड़ेगा ना, इस पूरे को टी मानेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या आएगा, minus e to power x आएगा ना, ऊपर लिखा है ना, तो लॉग टी हो जाएगा, अंदर ही मल्टीप्लाई है, क्या दिक्कत है, थोड़े तो है ऐसे कदम ऐसे आए जैसे करेगा अंदर, वो कहेगा कोई दूर थोड़े, जैसे माइनस आ जीरो कहना, हाँ अच्छा अच्छा बताओ आ गया, तो इसका क्या हो जाएगा log one minus e power x. अब सब कुछ लॉग में है तो प्लस का लॉग सी कर दो। अब आप इसको इधर शिफ्ट करके मत लाओ, क्या करोगे ला करके, क्योंकि कोई सिमेट्री तो है नहीं, तो वहीं उसे निपट लो। तो जब ये क्या हो जाएगा, इसको डायरेक्ट कर दें हम, ये आएगा टेन वाई बराबर c into one minus e power x, ये आंसर हो गया, बस यही नोट रोक दीजिए इसको, क्योंकि वाई निकालने कोई मतलब नहीं है, टेन इनवर्स क्या करेगा वहाँ।